हाय पलाश यार, आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। candlesticks कैसे रीड होती हैं, मेन वीडियो यही है, ठीक है। तो इंडेक्स क्या क्या देखने वाले हैं वो अपन जल्दी जल्दी देख लेते हैं, फिर अपन अगले चलेंगे, ठीक है। तो रियल बॉडी ऑफ कैंडल क्या कहती है, लेंथ ऑफ द विक क्या कहती है, और इन दोनों को कॉम्बाइन करके क्या अपन को आगे अपन कंक्लूजन क्या निकलता है वो अपन देखने वाले हैं। तो आगे चलते अपन समझते हैं। मैं अपनी अच्छी अच्छी शक्ल यहाँ से हटाता हूँ क्या, ताकि मेरी इतनी सुंदर शक्ल आप लोग देखोगे तो डिस्ट्रैक्ट होगे ना, तो हटा देता हूँ। ऑलराइट, तो साइज ऑफ द बॉडी, ठीक है, साइज ऑफ द बॉडी यानी कि शरीर क्या कहता है, यानी कि बॉडी क्या कहती है। देखो, distance between opening and closing price of the stock, stock के ओपन और क्लोज होने के बीच में जो एरिया होता है उसको क्या कहते हैं, साइज ऑफ द बॉडी, ठीक है। अपन ने देखा ना, ओपन और क्लोज के बीच में जितना भी एरिया होता है इसको कहते हैं बॉडी। ओपन और क्लोज, ओपन और क्लोज, तो नीचे की तरफ बनेगी, ऊपर की तरफ बनेगी, ये अपन को पता चलेगा यहाँ से, ठीक है। अब shows how far the price has travelled since its opening in that particular time frame, यानी कि प्राइस ने कितना ट्रैवल किया है ओपनिंग के बाद से, यानी कि प्राइस जैसे ही ओपन हुआ है ना, प्राइस जैसे ही ओपन हुआ और क्लोज हुआ कहाँ पर जा करके, तो कितना मेन एरिया है जो उसने ट्रैवल किया है, यानी कि ओपन से क्लोज के बीच में जितना उसने एरिया ट्रैवल किया है वो होती है बॉडी। तो ये अपन को क्या पता चलता है, बॉडी से अपन को ये पता चल जाता है क्या कि प्राइस कितना ट्रैवल हुआ है। ऑलराइट, अब अपन थोड़ा सा आगे चलते हैं जो कि इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में है। ऑलराइट, देखो यहाँ आता है मेन चीज़ क्या कि बुलिश कैंडल और बियरिश कैंडल कौन सी होती है, ठीक है। A long green candle, a long green candle with no wick indicate that there is buying pressure, buyers are in control and it is a strong move up. यानी कि जब कोई भी कैंडल हुई है, ओपन हुई है, ठीक है, यहाँ पर ऊपर जाकर के क्लोज हुई है, ठीक है, ओपन हुई है एंड ऊपर जाकर के क्लोज हुई है, तो मोमेंट जो रहा है बायर्स ने कंट्रोल में लिया है, बायर्स यानी कि बुल्स ने कंट्रोल में लिया है, यानी कि डिमांड ज़्यादा है, यानी कि लोग खरीदना चाहते हैं। मैं इसलिए अलग अलग करके बोल रहा हूँ ताकि आप लोगों को माइंड में एक लिंक बनता चले, है ना। तो आप लोग क्या करना, वीडियो खत्म होने के बाद एक बार पूरा फिर से देख करके नोट्स बना लेना, अभी समझने पर ध्यान दो क्योंकि मैं थोड़ा सा जल्दी जल्दी बोल रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो ओपन हुआ यहाँ पर, क्लोज हुआ यहाँ पर, तो क्या हुआ, जो डिमांड वाले हैं, जो डिमांड वाले हैं, है ना, डिमांड जिनकी है, तो उन्होंने क्या किया, प्राइस को ऊपर लेकर के गए। डिमांड बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, दहेज से लिंक कर सकते हो बट दहेज के खिलाफ होना चाहिए, ठीक है। तो ओपन हुई, क्लोज हुई, भाई उन्होंने कुछ डिमांड दे दी, ठीक है, चल भर फुलफिल कर दी, उनकी डिमांड बढ़ गई, फिर उनकी और डिमांड बढ़ गई, फिर उनकी और डिमांड बढ़ गई, भाई और दहेज चाहिए, और दहेज चाहिए, अरे प्राइस यहाँ तक पहुँच गया, अब नहीं दे रहे दहेज, जो करना कर लो, पुलिस बुला लेंगे हम तो, चल।
तो buyers are in control and strong move up, यानी कि बुल्स आर इन कंट्रोल, यानी कि बुल्स लोग प्राइस को ऊपर लेकर गए हैं। अरे बुल्स ने एक सींग मारा यहाँ पर खींच करके प्राइस जाकर ऊपर गिर गया, पर यहाँ पर ओपन हुआ, यहाँ पर क्लोज हुआ, इनके बीच में प्राइस सीधा ऊपर ही ऊपर सीधा यहाँ जाके क्लोज हुआ है, है ना। अब देखो थोड़ा सा अगर आप समझोगे ना तो आप देखोगे क्या कि हो सकता है बीच में ऊपर नीचे हुआ, यानी कि हो सकता है प्राइस जा करके यहाँ यहाँ गया हो बीच में, ठीक है, बट जो क्लोज हुआ है वो शार्प ये पॉइंट पर हुआ है, ठीक है। इसके इन दोनों, ये पूरी जो रेंज है इसके ऊपर नहीं गया, इसके नीचे नहीं गया, यानी कि इनके बीच में रहा है, ठीक है। डजेंट मैटर, प्राइस ऐसा भी जा सकता है, यहाँ से ओपन हुआ, प्राइस डायरेक्ट ऊपर गया, फिर बीच में रहा एंड जाकर के यहाँ पर क्लोज हो गया। पर हमको उससे मतलब नहीं है, पर ओपन जहाँ हुआ है, क्लोज जहाँ हुआ है, इनके बीच में ही प्राइस रहा है एंड ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग मूव अप है, यानी कि अगर आपको ये कैंडल देखे आपको ये बाइंग सिग्नल है, ठीक है, ये बाइंग सिग्नल है एंड यहाँ पर आप स्ट्रॉन्ग मूव अप मान सकते हो और बाइंग कर सकते हो, ठीक है। तो बाइंग, बाइंग सिग्नल तो आप यहाँ पर नहीं करना, इसकी अगली कैंडल के ओपन पर कर सकते हो, ठीक है। ओपन पर जस्ट ले लोगे तो वही बात है, फ़ायदा तो होना ही है, ठीक है, वहीं वहाँ पर बाइंग कर सकते हो, ठीक है, लॉन्ग जा सकते हो। ऑलराइट, देखो दूसरी जो कैंडल है ना, small green candle with no wicks says that buyers are little control over the price and there is a weak move up, यानी कि देखो बायर्स यहाँ पर जीते हैं, है ना, बुल्स और बियर्स की जो लड़ाई हुई है उनमें बायर्स जीते हैं, पर यहाँ पर जो प्राइस है बहुत छोटा सा ऊपर गया है, तो हम उसको मानेंगे नहीं भाई, हमारा ज़्यादा फायदा नहीं हुआ है, तो हम यहाँ पर एंट्री नहीं लेंगे, बिल्कुल भी नहीं लेंगे, ठीक है, क्योंकि वीक मूव अप है ना, हमको चाहिए स्ट्रॉन्ग मूव अप, ये है वीक मूव अप, हम नहीं ले रहे, बात खत्म, ठीक। यहाँ पर देखो कोई भी वीक की बात अपन लोग नहीं कर रहे हैं। ऑलराइट, ये वाले इसमें देखो आप, ओपन हुआ एंड सीधा ऊपर जाकर के क्लोज हुआ, ओपन हुआ यहाँ पर ही ऊपर जाके क्लोज हुआ, पर थोड़ा सा ऊपर हुआ है, ठीक है भाई, इतना नहीं मानते यार, थोड़ा सा और देते ना तो हम लोग मान लेते, पर तुमने तो बहुत कम लिया है, ठीक है, तो भाई नहीं मान रहे। यहाँ पर ओपन हुआ एंड इतना ऊपर तक गया, एंट्री लेना बहुत सही है नेक्स्ट कैंडल पर, ठीक है। अभी आगे का वीडियो देखना बहुत ज़रूरी है, सिर्फ कैंडल के बेस पर एंट्री नहीं ले सकते, तो पूरा वीडियो देख लेना, नहीं तो बहुत नुकसान होने वाला है आपका। ऑलराइट, तो अगला देखो, रेड कैंडल जब बन रही है, जब रेड कैंडल बन रही है, एक लंबी सी रेड कैंडल जब बनती है, कोई भी विक नहीं है, ये अपन को बता रहा है कि आखिर सेलर्स आर इन कंट्रोल, यानी कि बेचने वाले कंट्रोल में है, ठीक है, सेलिंग प्रेशर है, बियर्स कंट्रोल में है, भालू लोग ज़्यादा हैं क्या? भालू लोग बहुत ज़्यादा हैं। अरे भालू लोग ज़्यादा है तो क्या करेंगे, पंजा देंगे नीचे की तरफ, स्टॉक का प्राइस गिरेगा नीचे की तरफ।
तो भैया क्या होगा, strong move down, strong move down यानी कि यहाँ पर आप शॉर्ट पोजीशन ले सकते हो। शॉर्ट पोजीशन कैसे, हमेशा कैंडल के बंद होने तक का वेट करोगे आप, जैसी कैंडल बंद हो जाएगी इसके अगली कैंडल पर आप एंट्री लोगे, ठीक है। अपने जो बिगनर्स की स्ट्रैटेजी मैंने आपको बताई थी उससे आपको ये समझ में आ गया होगा क्या कि जब तक कैंडल क्लोज नहीं होती आप लोग तब तक एंट्री नहीं लोगे, ठीक है। अ, जो सर्वर है, जो कि अपनी कम्युनिटी है, उस पर एक बंदे ने डाउट पूछा था, वहाँ पर मैंने उसको बताया था क्या कि जब तक कैंडल क्लोज नहीं होगी तब तक आप एंट्री नहीं लोगे, ठीक है। एंड आपको जो भी डाउट है आप नीचे कमेंट कर सकते हो, उस पर स्पेशली लाइव आकर के मैं क्लियर कर दूंगा, बट अगर आपको कमेंट नहीं करोगे तो भाई मैं नहीं क्लियर कर सकता। स्पेशल डाउट क्लियरिंग लेक्चर लेंगे अपन लोग संडे को, पर, अ, मैं आज ही बना दूंगा अगर आप आज ही कमेंट करोगे, ठीक है। मैं तुरंत रिप्लाई दूंगा, आप कमेंट तो करो यार, तुरंत के तुरंत मिल जाएगा आपको रिप्लाई, ठीक है। अब जो स्मॉल कैंडल होती है, छोटी सी रेड कलर की कैंडल बनती है, ठीक है, जिसमें विक है ही नहीं, इसमें भी विक नहीं है, पर ये अपन को स्ट्रांग मूव डाउन नहीं बताती, तो अपन यहाँ पर एंट्री नहीं लेते, ठीक है। सिंपल सेम चीज़ है जो अपन ने ग्रीन वाले में किया था वही अपन रेड वाले में कर रहे हैं, ठीक है। अब अगले पर आते हैं लेंथ ऑफ द विक पर, बट इसके बाद यहाँ पर देखो एक बार क्या स्ट्रांग मूव डाउन है, ये यहाँ पर है strong move, uh, sorry weak move down, ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पर है strong move up, weak, uh, move up, ठीक है। चारों केस में विक नहीं है, है ना, कैंडल की विक नहीं है, अपन ने कैंडल देखकर ही बता दिया। अच्छा विक क्या बताएगी अपन को ये देखना है। देखो सिंपल, विक क्या बताती है, वॉलेटाइल कितना है मार्केट, ठीक है, मार्केट कितना ज़्यादा वॉलेटाइल है, प्राइस रिजेक्शन कितना है, ठीक है। तो विक यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट रोल को प्ले करती है, तो विक एक बहुत ज़रूरी पार्ट होता है कैंडल का, ठीक है। विक को अगर आप सही तरीके से नहीं देख पा रहे हो ना तो विक आपका भारी नुकसान करवा सकते हैं, ये बात याद रखो, ठीक है। तो भैया अगर वॉलेटाइल है मार्केट तो आप लोगों को एंट्री नहीं लेनी, यानी कि विक्स लंबी लंबी है, विक लंबी है कैंडल की, तो आप एंट्री नहीं लोगे अगली कैंडल पे। सिंपल, हर बार आप एंट्री लोगे तो अगली कैंडल पर ही लोगे ना, हर बार आप एंट्री लोगे तो अगली कैंडल पर ही लोगे। तो अगर विक लंबी है कैंडल की तो आप एंट्री नहीं लोगे उसकी अगली कैंडल पे, ठीक है। यानी कि जैसी अगली कैंडल बनेगी तब तक आप एंट्री नहीं लोगे, यानी कि आपको हर बार वेट करना है कि भाई कैंडल पूरी बन जाए, बन जाए, बन जाए, पाँच मिनट तो पाँच मिनट खत्म हुए। जब अगली कैंडल बनी, उसने बाइंग सिग्नल दिया तो आप बाइंग पोजीशन लोगे, उसने सेलिंग सिग्नल दिया तो आप सेलिंग पोजीशन लोगे। अच्छे से आपने अगर वीडियो को सुना है तो आपको पूरा डिटेल में अच्छे से कर पाओगे, ठीक है। ऑलराइट, तो लेंथ ऑफ द विक अपन को बहुत सारी चीज़ें बताती हैं। एंड देखो सीधी सी बात है ना, मैं ये पूरे की पूरी सीरीज़ में कोई जादू की घुट्टी नहीं पिलाने वाला हूँ या फिर आपको कोई ट्रिक नहीं बताने वाला हूँ, मैं सिंपल एक स्ट्रैटेजी बता रहा हूँ, एक मार्केट को रीड करने का तरीका बता रहा हूँ, जिससे आप मार्केट को रीड करोगे तो आप बता पाओगे कि क्या कि प्राइस का मूवमेंट कहाँ होने वाला है, ठीक है। तो never trade take trade in volatile market, यानी कि विक लंबी है तो आपको ट्रेड नहीं लेना है, ठीक है। विक बताती है क्या मार्केट कितना वॉलेटाइल है। अगर मार्केट ज़्यादा वॉलेटाइल है यानी कि ज़्यादा लंबी विक है तो आप ट्रेड नहीं लोगे, ठीक है। जो जो बोल रहा हूँ अगर आपको लिखना है तो सिंपल अपनी भाषा में, हिंदी, उर्दू, मद्रासी जो भी है उसमें आप अपनी भाषा में जल्दी से लिख लेना, ज़्यादा टाइम नहीं गंवाना। इंग्लिश आती है बहुत अच्छी है तो भाई इंग्लिश में लिख लो, मेरी तो उतनी अच्छी नहीं है नहीं, पर अच्छी है मेरी भी, ठीक है।
तो मार्केट कितना वॉलेटाइल है ये अपन को विक से पता चल जाएगा, ठीक है। विक यानी कि बत्ती, भाई ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए देखो इतना अच्छे से मैंने हाईलाइट किया, फूल बनाया गुलाब का, ठीक है। ये देखो यहाँ पर ये बनाया, देखो फूल हो गुलाब का, चमेली का नहीं समझना, आशिक हूँ आपका सहेली का नहीं समझना। Length of the wick gives direction, oh sorry rejection, ठीक है। Length of the wick gives rejection, length of the wick gives rejection and also direction, मैंने लिखा नहीं है बट ऑल्सो डायरेक्शन, किस डायरेक्शन में रिजेक्शन हो रहा है, तो length of the wick gives direction of rejection, समझे। लेंथ ऑफ द विक यानी कि बत्ती की डायरेक्शन क्या है, बत्ती की लेंथ क्या है, बत्ती को कहाँ रिजेक्शन मिल रहा है ये अपन को बता रहा है क्या, लेंथ ऑफ द विक, ठीक है। तो समझ गए होगे, ठीक है। एंड मेरी शेर और शायरी कैसी लगी थोड़ा सा बता देना भाई कमेंट में। अगर आप मीमर हो तो भाई मीम ही मत बना देना इस पर, ठीक है। ऑल राइट, अच्छा मीम बनेगा वैसे। तो length of the wick gives rejection, ठीक। अब देखो मैं इसका और एग्जांपल दूंगा आपको, एंड आपको याद होगा अपन ने पिछले वीडियो में मैंने आपको एक कैंडल छोड़ दी थी, ये वाली है ना, इस पर भी अपन आएंगे कब, जब अपन, अ, body of the candle and length of the wick दोनों को कंबाइन करेंगे ना, तब अपन इस पर भी आएंगे, ठीक है। तो अभी तो अपन चलते हैं क्या समझने पे, पहले एक बार विक को तो समझ लें, फिर अपन बॉडी और विक को दोनों को कंबाइन करेंगे, ठीक। तो भैया ये वाली जो कैंडल बनती है ना, इसको कहते हैं doji candle, doji D O J I, ठीक है। डोजी कैंडल्स का नाम चाहो तो याद कर सकते हो, सिर्फ इसी कैंडल का नाम याद करने को मैं कहूँगा, ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। तो देखो समझो होता क्या है, देखो इसमें क्या हो रहा है ना, बुल्स और बियर्स यानी कि भालू और, अ, जो बियर है यानी कि भैंसा, दोनों की लड़ाई हो रही है, दोनों की लड़ाई हो रही है, कोई भी नहीं जीता। अगर कैंडल ख़त्म हुई, कैंडल क्लोज हुई एंड ये छोटा सा है, छोटी सी विक बनी है, यहाँ पर क्या बना, छोटी सी बॉडी, लंबी लंबी विक, तो कोई भी नहीं जीता। सिंपल सी बात, कोई भी नहीं जीता है, यानी कि ना आप बाइंग लोगे ना आप सेलिंग लोगे। मैं आपको अभी आगे चल के वीडियो के एंड में ये भी बताऊंगा कि आप इसके बेसिस पर कैसे ले सकते हो ट्रेड को, ठीक है। इसके बेसिस पर सिर्फ इसको देख करके कैसे ट्रेड ले सकते हो, पर आपको क्या करना पड़ेगा, पूरा वीडियो आखिरी तक देखना पड़ेगा। Larger wicks shows that price has move a lot, यानी कि लंबी प्राइस, लंबी जो विक है, लंबी विक अपन को ये बताती है प्राइस ने लंबा डिस्टेंस ट्रेवल किया है, ठीक है। Larger wick shows market is volatile, यानी कि विक जितनी लंबी मार्केट उतना वॉलेटाइल, विक जितनी लंबी मार्केट उतना वॉलेटाइल। यानी कि सिंपल, अगर मान लो यहाँ पर ओपन हुआ है प्राइस, ठीक है, मैं कलर को चेंज करता हूँ, ठीक है, पहले अपन आखिरी पॉइंट को और कवर कर लेते हैं। Since market is volatile who is in control, यानी कि जीता कौन है दोनों में से, ये अपन, अपन नहीं बता सकते क्योंकि मार्केट कुछ ज़्यादा वॉलेटाइल है। मैं करता हूँ यहाँ पे कलर चेंज एंड या देखो, मान लो स्टॉक का प्राइस यहाँ पर ओपन हुआ, ठीक है, यहाँ पर हुआ ओपन, ऑल राइट। अब प्राइस गया ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ, इस पॉइंट पर उसने बनाया हाई, ठीक है।
यहाँ पर उसने बनाया हाई, प्राइस गया नीचे की तरफ, नीचे की तरफ, नीचे की तरफ, नीचे की तरफ, इस पॉइंट पर उसने बनाया क्या, लो, ठीक। यहाँ से फिर प्राइस गया ऊपर की तरफ एंड यहाँ पर जा कर के हो गया क्या, क्लोज, यहाँ पर जा कर के हो गया क्लोज। तो यहाँ पर बना हाई, यहाँ पर बना लो, ठीक है, ओपन क्लोज। देखो कौन जीता है अपन को नहीं बता सकते, क्यों? क्योंकि देखो जो मार्केट है, ठीक है, मार्केट ने पहले स्टॉक की प्राइस को इतना उछाला, ठीक है। मैं यहाँ पे, ओ तेरी की तो गलत टच हो गया, मैं एक बार जल्दी से बना देता हूँ। क्या ओपन हुआ और ये हुआ क्लोज, तो रिवीजन भी हो जाएगा आपका। एंड प्राइस गया ऊपर ऊपर ऊपर, उसने बनाया क्या, हाई, एंड यहाँ पर उसने बनाया लो, प्राइस गया नीचे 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 नीचे, एंड उसने बनाया क्या, क्लोज यहाँ पर, ठीक है। तो मैं ये बता रहा था क्या कि प्राइस ने इतना सा डिस्टेंस जो है ट्रेवल किया है, ठीक है, प्राइस ने इतना सा डिस्टेंस ट्रेवल किया है, इतना लंबा जो है मार्केट ने उसको उछाला ऊपर की तरफ, फिर नीचे की तरफ, फिर नीचे की तरफ उछाला इतना, एंड फिर ऊपर की तरफ उछाल दिया। तो भाई क्या हुआ, प्राइस जो है घूमता रहा, वॉलेटाइल रहा, यानी कि इतना वॉलेटिलिटी है, ठीक है, इतना वॉलेटाइल है प्राइस, यहाँ पर इतना वॉलेटाइल है प्राइस, तो आप लोग यहाँ पर ना एंट्री लोगे ना एग्जिट करोगे, क्योंकि यहाँ पर कुछ बता नहीं रहा है ये प्राइस को, ठीक है, प्राइस कहाँ जा रहा है ये कुछ नहीं बता रहा, कोई डिसाइड नहीं हुआ, कोई नहीं जीता, सब जीत गए, सब हार गए, कोई नहीं जीता, कोई भी नहीं जीता। बुल्स और बियर्स में दोनों के दोनों हार गए, दोनों के दोनों निपट गए, कुछ नहीं जीता, ठीक है। आपको सिंपल बैठ के यहाँ पर ध्यान देना है कि कौन जीत रहा है, या तो बुल्स जीतेंगे या फिर बियर्स जीतेंगे। आप वही चीज़ बैठ करके ध्यान देते रहोगे, कौन जीत रहा है, हम्म, कौन जीत रहा है, हम्म, कौन जीत रहा है, हम्म, आपको सिर्फ और सिर्फ वही चीज़ देखनी है। सिंपल, ये वाली कैंडल में देखो, ये वाली कैंडल में देखो, यहाँ पर है मार्केट वॉलेटाइल, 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 यहाँ पर कोई भी नहीं जीता। अरे देखो छोटा सा हिस्से में अगर बुल जीत गए, यहाँ पर छोटे से हिस्से में बियर जीते थे, कुछ नहीं हुआ, यहाँ पर छोटे से हिस्से में बुल जीते हैं, अरे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इतना रिजेक्शन मिला है तो आप क्या करोगे, एंट्री नहीं लोगे। इतना रिजेक्शन मिला है तो आप एंट्री नहीं लोगे, ठीक है। मार्केट देखो यहाँ पर ओपन हुआ, ऑलराइट, यहाँ पर ओपन हुआ, सबसे पहले मान लेते हैं अपन गया ऊपर यहाँ तक के लिए, ठीक है, इसने बनाया हाई, फिर गया नीचे, इसने बनाया लो, इस पॉइंट पर लो बनाया, एंड फिर आया ऊपर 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 ऊपर, यहाँ पर हुआ क्लोज, ठीक। तो भैया क्या प्राइस ने ट्रेवल किया है इतना डिस्टेंस, है ना, ओपन क्लोज, ठीक है, तो इतना ऊपर गया है, सिंपल, यहाँ पर भी इतना तो नीचे गया था ये, पर अपन यहाँ से ये डिसाइड नहीं कर सकते क्या कि कौन जीता दोनों में से, क्यों? क्योंकि रिजेक्शन हैवीली मिला है, यहाँ पर रिजेक्शन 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 रिजेक्शन। तो अब से जब भी आपको विक दिखेगी, सिंपल सिंपल ध्यान दो, बहुत ध्यान दो, जब भी आपको विक दिखेगी कैंडल की बड़ी बड़ी, जब भी आपको विक दिखेगी कैंडल की बड़ी बड़ी, आप बोलोगे हुआ रिजेक्शन, बना दो क्रॉस खड़ी खड़ी, वाह मजा आ गया। तो जब भी कैंडल की आपको देखेगी विक, आप बना देना वहाँ पर क्रॉस, बोलना हुआ है रिजेक्शन, नहीं ले रहा मैं ट्रेड, जाओ भाड़ में, आई एम लेट, ठीक है। <laughs> ठीक है, तो वहाँ पर आप करना वेट, कैंडल को हुआ है रिजेक्शन, आप हो जाओगे लेट। तो भैया आप नहीं करोगे ट्रेड, आप करो वेट, आप नहीं करोगे ट्रेड, आप करो वेट। क्यों? क्योंकि मिला है रिजेक्शन बड़ा बड़ा, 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 आप नहीं करोगे ट्रेड, अरे करो थोड़ा सा वेट, आप नहीं करोगे ट्रेड, सिंपल भैया। तो यहाँ पर अपन ने ये चीज़ देख ली, अब अपन चलेंगे इसके आगे, ठीक। सच बोल रहा हूँ, कोई मीमर हो तो है, मीम मत बना देना मेरे ऊपर। अब देखो यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर क्या कैंडल शोज इनडिसीजन, ठीक है। ये वाली जो कैंडल थी, डोजी कैंडल जो थी, इसको डोजी कैंडल कहते हैं, मैंने अभी बताया था ना। ये वाली कैंडल यानी कि विक बड़ी बड़ी है, ये अपन को बोल रहे हैं इनडिसीजन है यहाँ पर। अरे भाई कोई डिसाइड ही नहीं हुआ कौन जीता कौन हारा, सब जीत गए सब हार गए सब मर गए, डिसाइड नहीं हुआ है तो भाई इनडिसीजन है, यानी कि डिसीजन नहीं हुआ है। We won't be taking a trade based on this candle. मैंने आपको बोला था आगे जाकर के मैं एक तरीका बताऊंगा, बट वहां पर ध्यान अभी मत दो। We won't be taking a trade based on this candle, ठीक है, इस कैंडल के बेसिस पर आप ट्रेड नहीं लोगे। Just because colour is green doesn't mean that buyers are in control. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यार, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Just because colour is green doesn't mean that buyers are in control, ठीक है। सेम चीज़ उल्टे में भी कह सकते हो, just because colour is red doesn't mean क्या कि सेलर्स आर इन कंट्रोल या फिर बियर्स आर इन कंट्रोल, तो ये भी कह सकते हो। यहाँ पर buyers have very little control and it gives no signal about it. Buyers को बहुत ही, अ, छोटे से कंट्रोल में है बायर और कोई भी सिग्नल नहीं दे रहे हैं, ठीक है। ये अपन को बोल रहा है साइडवेज ट्रेंड है मार्केट का, मार्केट का साइडवेज ट्रेंड है, ठीक है। तो यहाँ पर आप ट्रेड नहीं लोगे, साइडवेज ट्रेंड में आप कभी भी ट्रेड नहीं लोगे, ये बात याद रखो। ट्रेड आप लोगे साइडवेज ट्रेंड के ब्रेकआउट पे या फिर ब्रेकडाउन पे, ठीक। तो यहाँ पर अपन को ये चीज़ पता चल गई है एंड यहाँ पर अपन इनके बारे में अभी बात करने वाले हैं, तो फिर अपन आगे देखेंगे क्या डिस्क्लेमर है जो कि अगले वीडियो में देखेंगे। ऑलराइट, तो बहुत इंपॉर्टेंट हुआ है क्या, देखो ये कैंडल है जो है, ये कैंडल जो मैंने आपके सामने अभी बनाई है ना, आपकी स्क्रीन में जो बनी हुई है, ये कैंडल क्या बता रही है, ठीक है। ये कैंडल बता रही है इतना भारी मिला है इसको रिजेक्शन, ठीक। ये वाली कैंडल जो है बता रही है इतना भारी इसको रिजेक्शन मिला है। जो बायर्स हैं सिर्फ इतना सा प्राइस को ऊपर की तरफ ले जा पाए हैं, बायर्स प्राइस को सिर्फ इतना सा ऊपर की तरफ ले जा पाए हैं। तो यहाँ पर आप ये चीज़ नहीं कह सकते क्या कि, अ, कोई भी नहीं जीता। क्यों? क्योंकि देखो रिजेक्शन खतरनाक मिला है, ठीक है, ऊपर की तरफ से मिला है रिजेक्शन, ठीक है, यानी कि नीचे की तरफ धकेला है पूरी खतरनाक तरीके से, यानी कि क्या जिस तरफ विक लंबी है उस तरफ प्राइस जाएगा, जाने की संभावना एक्चुअली में जाएगा आप कभी नहीं कह सकते, ठीक है, क्यों? क्योंकि मार्केट पे डिपेंड करता है, ठीक है, मार्केट ने आगे उसको किस तरफ उछाला उस पर डिपेंड करता है। तो यानी कि जिस तरफ से रिजेक्शन मिला है बड़ा, प्राइस जाएगा उस तरफ। अच्छा डोजी कैंडल में क्या हुआ था? अरे डोजी कैंडल में दोनों तरफ से रिजेक्शन मिल गया भाई, इधर भी नहीं जा रहा, इधर भी नहीं जा रहा, तो भाई नहीं जा रहा। इसने उछाला ऊपर की तरफ, इसने उछाला नीचे की तरफ, कहीं नहीं जा रहा, इसने उछाला नीचे की तरफ, इसने उछाला ऊपर की तरफ, अरे कहीं नहीं जा रहा, यानी कि प्राइस जो है कहीं जा ही नहीं रहा, ठीक है। तो यानी कि कलर का candle of colour, colour of candle green है, तो आप नहीं कह सकते कि प्राइस ऊपर की तरफ जाएगा। विक यहाँ पर ऊपर की तरफ लंबी है, यानी कि रिजेक्शन मिला है, प्राइस जा सकता है नीचे की तरफ, ठीक है। तो अगर यहाँ से ब्रेकआउट होता है, अगली कैंडल इधर बनती है, तो आप एंट्री ले सकते हो विद स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम। इसके बारे में अभी बाद में बात करेंगे, वॉल्यूम के बारे में अभी मत सोचो, पर अगर नीचे की तरफ आप ट्रेड ले सकते हो। सेम चीज़ ये वाली कैंडल पे, ये वाली कैंडल पे इतना नीचे की तरफ धकेला है, ठीक है, और सॉरी ये बना है गलत, सो ये करेक्ट मैंने किया था, या यहाँ पर इतना नीचे की तरफ धकेला है एंड मात्र इतना सा ऊपर की तरफ धकेलने की कोशिश की थी, बट स्टिल जो हुआ है क्या, सेलर्स नीचे हुए हैं, ठीक है, क्योंकि देखो ओपन तो यहाँ हुआ था ना, ओपन यहाँ हुआ था एंड क्लोज यहाँ हुआ है, यानी कि ऊपर की तरफ गया, पूरा का पूरा नीचे की तरफ आ गया, ठीक है। तो सेलर्स के बारे में अगर आप नहीं भी सोचो तो क्या हुआ है, सिर्फ और सिर्फ इतना खतरनाक मिला है क्या, रिजेक्शन, यानी कि इसके बारे में मत सोचो, स्ट्रेट आ गया है नीचे की तरफ प्राइस, ठीक। तो मिला है रिजेक्शन खतरनाक सा। तो इसके बारे में देखो क्या बताएंगे, देखो छोटी सी रेड कलर की बॉडी है, ठीक है, फिक्स है ऊपर की तरफ, शोज रिजेक्शन बाय दी, कौन, रिजेक्शन बाय दी बायर्स, यानी कि बायर्स ने बोल दिया हमने खरीदा है, बात खत्म। तो, अ, क्या किया, बायर्स जो थे उन्होंने प्राइस को ऊपर की तरफ ले जाने की कोशिश करी, ठीक है, यहाँ पर ओपन हुआ, प्राइस को ऊपर की तरफ ले जाने की कोशिश करी, buyers tried, tries, tried to take the price up but, uh, sellers pull down the price down, ठीक। सेम चीज़ ये वाली कैंडल में भी कह सकते हो क्या, यहाँ पर अगर ओपन हुआ है, buyers tried to take the price up but sellers rejected and took the price down, या फिर पुल द प्राइस डाउन। तो भैया क्या मिल गया, रिजेक्शन, यानी कि जिस तरफ लंबी विक है, जिस तरफ लंबी विक है अपन उसके अपोजिट डायरेक्शन में लेंगे ट्रेड। कैंडल के जिस तरफ है लंबी विक अपन उसके अपोजिट डायरेक्शन में लेंगे ट्रेड। कैंडल के जिस तरफ है लंबी विक अपन उसके अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेड लेंगे ट्रेड। अच्छा यहाँ भी है, यहाँ भी है, अरे नहीं ले रहे हम ट्रेड, बाहर में जाओ हम खाएंगे केक। तो ये हो गया भैया। तो अब आते हैं अपन दोनों को कंबाइन करना, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दोनों को कंबाइन कर रहे हैं अपन, विक भी है यहाँ पर, बॉडी भी है, ठीक है, यहाँ पर विक भी है, बॉडी भी है। मैंने बताया था इस कैंडल पर आऊँगा मैं, अरे वही तो है यार जो मैंने यहाँ बोली थी, कहाँ बोली थी, यहाँ पर ये रही। तो वही चीज़ है, अपन इसी को ही देखने वाले हैं क्या कि विक भी है, बॉडी भी है, विक भी है, क्या होने वाला है अब? तो हम खाएंगे अब, कुछ नहीं खा रहे। चलो बॉडी है, यहाँ भी है, विक है, विक भी है, विक भी है, विक भी है, पर विक क्या है, छोटी है। अगर विक है छोटी, बॉडी है बड़ी, तो क्या होगा, आप कह सकते हो क्या कि बॉडी जीती है, बॉडी जीती है, विन, बॉडी विन हुई है दोनों केस में, ठीक है। यानी कि यहाँ पर, यहाँ पर बायर्स जीते हैं, यहाँ पर सेलर्स जीते हैं। सेलर्स थोड़ा सा ही ऊपर ले जा पाए और बायर्स थोड़ा सा, थोड़ा सा, थोड़ा सा, थोड़ा सा, अरे यहाँ पे इतने से फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, इतना चलता है, इतनी वॉलेटाइल, छोटा सा वॉलेटाइल है मार्केट तो चलेगा। यहाँ पर बायर्स है, यहाँ पर बुलिश है मार्केट तो यहाँ पर ऊपर की तरफ जा सकता है, यहाँ पर बियरिश है तो मार्केट नीचे की तरफ जा सकता है, ठीक है। दिस शोज क्या कि बायर्स या फिर sellers are in control, buyers में या, ठीक है। तो अपन को ये चीज़ पता चल जाएगी क्या कि बायर्स जीत रहे हैं या फिर सेलर्स जीत रहे हैं, ठीक है। Small wick in this case doesn't matter, क्यों? क्योंकि वॉलेटाइल थोड़ा सा है मार्केट, वॉलेटाइल ज़्यादा नहीं है, है ना, थोड़ा सा नीचे ले गए, गए हैं प्राइस को, थोड़ा सा नीचे लेकर के या फिर ऊपर लेकर के गए हैं, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि मार्केट जो है मोस्ट ऑफ द टाइम ऊपर की तरफ उसने ट्रैवल किया है, है ना, एंड क्लोजिंग प्राइस है ऊपर की तरफ, ओपनिंग क्लोजिंग तो भाई हम इसको मानेंगे बुलिश। यहाँ पर देखो ओपनिंग, यहाँ पर हुई क्लोजिंग, हम इसको मानेंगे बियरिश, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब देखो ये जो छोटी छोटी सी जो कैंडल्स बनती हैं इन पर आप ट्रेड नहीं लोगे, है ना, इन पर आप ट्रेड नहीं लोगे, ठीक। पर मैंने आपको एक चीज़ बताई थी क्या कि अगर ये हो तो भी मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा कि आप ट्रेड ले सकते हो। देखो सिंपल, मैंने आपको क्या बोला, ये साइडवेज ट्रेंड को डिपिक्ट करती है, यानी कि मान लो एक घंटे पे ये साइडवेज हो रहा है, एक घंटे में साइडवेज हो रहा है मार्केट में, तो हम मानेंगे एक घंटे में साइडवेज चल रहा है। यानी कि अगर आप पंद्रह मिनट का टाइम देखोगे ना तो पंद्रह मिनट का कुछ क्या ओपन ये हुआ, ठीक है, ओपन ये हुआ, ऊपर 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 ऊपर, वो नीचे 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 नीचे, एंड मार्केट गया इधर पे। सिमिलर चीज़ अगर आप और छोटे टाइम फ्रेम पे पंद्रह मिनट से भी कम पे टाइम फ्रेम पे जा रहे हो, मान लो कि कहाँ पर जा रहे हो आप पाँच मिनट का टाइम फ्रेम पे, ठीक है, यानी कि मान लेते हैं अपन क्या वन आवर का टाइम फ्रेम है जिस पे बनी है डोजी कैंडल, यानी कि छोटी सी। टाइम कहाँ पर स्टार्ट हुआ अपन मानते हैं ये टाइम है कहाँ पर, बारह बजे से लेकर के बारह बजे से लेकर के एक बजे तक का, ठीक है, एक घंटा हुआ ना, बारह बजे से लेकर के एक बजे तक। वैसे बारह बजे नहीं बनता है, ट्वेल्व फिफ्टीन पर बनती है कैंडल, यहाँ पर ईजी बताने के लिए किया मैंने आपको, ठीक है। तो बारह बजे मैं यहाँ पे मान रहा हूँ कि इसका पाँच मिनट का टाइम फ्रेम, ठीक है। तो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे क्या हुआ, ठीक है, ओपन हुआ यहाँ पर, है ना, पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे अपन इधर देखने वाले हैं क्या, फाइव मिनट पे ठीक है, तो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में हुआ क्या, प्राइस हुआ यहाँ पर ओपन, ठीक है, मैं यहाँ पे कलर कर देता हूँ चेंज ताकि अच्छे से समझ में आए। तो ओपन हुआ यहाँ पर, यहाँ पर गया, नीचे आया, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, इसी के बीच में चल रहा है ना, ये साइडवेज चल रहा है मार्केट। तो आप करो क्या, इसके ब्रेकआउट पर यानी कि अगली कैंडल की ओपनिंग पर कर लो बाय। यहाँ पर इसकी अगर नीचे जाए, ठीक है, इसके नीचे कर दे ओपनिंग क्लोजिंग, तो आप इसके नीचे कर लो क्या सेल, यानी कि शॉर्ट, यहाँ पर कर लो बाय, ठीक है। तो ये कैंडल बनेगी क्या ग्रीन कलर की, ऊपर की तरफ बनेगी क्या ग्रीन कलर की कैंडल, ठीक है। सेम चीज़ यहाँ पर नीचे की तरफ बनेगी क्या रेड कलर की कैंडल, ठीक है। तो प्राइस यहाँ से नीचे जाता जाएगा, इसका प्राइस यहाँ से ऊपर जाता जाएगा। इस तरीके से आप क्या कर सकते हो एंट्री, ठीक है। यहाँ पर और भी चीज़ें देखोगे आप, वॉल्यूम देखोगे, है ना, अलग अलग स्टैटिस्टिक्स देखोगे, कैटलिस्ट देखोगे, न्यूज़ देखोगे, सारी चीज़ें जो न्यूज़ आ रही है, इकोनॉमिक टाइम्स की क्या न्यूज़ आ रही है, सब चीज़ें आप देखोगे। बट मैंने आपको अभी बताया कि सिर्फ candlesticks को देख करके आप कैसे देखने वाले हो, ऑलराइट। सिर्फ और सिर्फ candlesticks पर आप ट्रेड नहीं लोगे, ठीक है। इस पर बहुत सारी चीज़ों का आप कंबाइन करोगे। बट एक बिल्डिंग ब्लॉक अपने अभी कंप्लीट कर लिया है एंड अगले वीडियो में आप क्या बात करने वाले डिस्क्लेमर जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसकी और भी चीज़ें देखेंगे, मैं आपको बताऊंगा। अपन मिलेंगे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। एंड अगले वीडियो की लिंक यहाँ पर आ गई होगी, क्लिक करो, अगले वीडियो पर जाओ। Alright, bye bye.